अस्सलाम वालेकुम आज हम लेके आए बहुत ही मज़ेदार से चने की रेसिपी। तो ये चना mumbai street style बनकर रेडी होता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और घर में बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं। जब भी मन करे इस तरह से बनाकर खा सकते हैं। इसके लिए हमने बॉईल चना लिया है। ये एक कप चना है तकरीबन 200 ग्राम। उसको हमने थोड़ा सा नमक और हल्दी डालकर बॉईल कर लिया है, ठीक है। आपके पास अगर फ्रोज़न चना है ना तो उसमें आप थोड़ा सा पानी डालकर, हल्दी डालकर बॉईल कर सकते हैं। एक बॉईल ले लेते हैं तो फिर वो इसी तरह बन जाता है, ठीक है। तो आपको अलग से बॉईल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं क्योंकि रमज़ान में लोग फ्रीज़ करके रखते हैं ना तो इस तरह से बना सकते हैं। नमक, थोड़ी सी हल्दी डालकर बॉईल कर सकते हैं। तो इसके लिए अब हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है चार छोटे चम्मच धनिया, दो छोटे चम्मच हमने लिया है ज़ीरा और एक चाय का चम्मच ही हमने लिया है सौंफ। तो इसको हम अब भून लेंगे। इतने अच्छे से भूनेंगे कि इसके अंदर से अच्छी सी खुशबू आए और अच्छे से क्रिस्पी हो जाए ये, ठीक है। तो गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे और इसकी अच्छे से भुनाई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये जो मसाला है ये अच्छे से भुन चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर अच्छे से बदल चुका है ना। तो अब इसको हम निकाल कर ठंडा करके इसको हम पीस लेंगे एकदम बारीक। अब सेम पैन में हमने लिया है दो चम्मच भरकर, ये दो बड़े चम्मच हमने लिया है बेसन, और बेसन को भी अच्छे से हमको भूनना है ताकि बेसन का कच्चापन ख़त्म हो जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे। क्योंकि ये बेसन हम चने में यूज़ करने वाले हैं तो इसका कच्चापन ख़त्म होना ज़रूरी है, ठीक है, नहीं तो फिर बेसन की कच्ची स्मेल आएगी। तो यहाँ पर बेसन को भी हमने अच्छे से भून लिया है। अब बेसन को भी निकाल कर हम ये साइड में रख देते हैं। अब हमने लिया है एक कढ़ाई, कढ़ाई के अंदर डालेंगे दो चम्मच तेल और एक चम्मच चाय की चम्मच है ना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमको अच्छे से भूनना है। तो दो मिनट तक हम अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भून लेंगे। अब अगर आपके पास चना बॉईल किया हुआ नहीं है तो जब बॉईल करेंगे आप तो उसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालें, वन फोर टीस्पून के करीब हल्दी डालें, नमक डालें और बॉईल करें तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मसाला भून लिया है। अब इसके अंदर हमने चना डाल दिया है। तो पानी के साथ ही हम चना यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर हम भुना हुआ बेसन डाल देते हैं। ये पूरा बेसन हमारा जो है ना चने का आटा, ये पूरा के पूरा जाएगा दो टेबल स्पून। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसकी गुठलियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इसके अंदर हम पानी भी डालने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल पतला है ना, तो अब पकने के बाद ये अच्छा सा गाढ़ा होने लग जाएगा। अब इसी के साथ साथ हम आलू डालने वाले हैं। तो एक बड़ी साइज़ का आलू लिया था हमने बॉईल किया हुआ और ये भी हम डाल देंगे इसी के अंदर।
इसमें भी आलू बिल्कुल जाता है क्योंकि आलू से है ना चने का टेस्ट और भी बढ़कर आता है। तो यहाँ पर आलू भी डाल दिया है हमने। अब यहाँ पर गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखी थी, गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और देख सकते हैं यहाँ पर चना है ना बिल्कुल गाढ़ा होने लग गया है। तो अब इसके अंदर डालेंगे हम पानी। तो हाफ कप से ज़्यादा हम पानी डालने वाले हैं और चने को हम पका लेंगे। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना ये हमेशा रनी रहती है। तो यहाँ पर हमने हाफ कप से ज़्यादा पानी डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से कवर कर कर रखने वाले हैं। इससे पहले हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं क्योंकि बेसन डाला है, एक्स्ट्रा पानी डाला है, तो वन फोर टीस्पून के करीब हम नमक डाल देंगे। आप आपके टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर नमक डालकर अब इसको हम ढककर पाँच मिनट तक पका लेंगे। अच्छे से पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन को खोल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा चना बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से सारे मसाले बेसन सारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इसको हम गैस की फ्लेम बंद करेंगे और इसको सर्व कर लेंगे। कोई भी कटोरे में आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर चना हम निकाल लेते हैं गर्मा गर्म सा। तो चना निकालने के बाद इसके लिए हम बाकी मसाले देख लेते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं हमने लिया है कोकम। कोकम को हमने पानी में भिगो कर रखा था पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो यहाँ पर कोकम का पानी है। ये जो मसाला हमने भून कर रेडी किया था ये भी हमने पीस कर ले लिया है ना। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे जो हमने भुना हुआ मसाला डाला है ना, बनाया है, वो डाल देंगे पाव चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा, ठीक है। तो अब यहाँ पर डाला है हमने चाट मसाला दो पिंच के करीब, दो पिंच से तीन पिंच डाला है हमने काला नमक। अब ये कोकम का पानी डाल देंगे दो तीन चम्मच, जितना खट्टा आपको पसंद हो उस तरह से आप डालकर देख सकते हैं। ये इमली का पल्प भी ले लेते हैं, ये भी एक से दो चम्मच हम डाल देंगे। और यहाँ पर हमने मिर्ची का भी बनाकर रेडी किया है, एक चम्मच मिर्ची ली है, उसके अंदर दो से तीन चम्मच पानी डालकर इसका घोल बना लिया है। अगर ये आपके पास ना हो तो ना डालें। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे सबसे पहले, ताकि जो मसाले हैं ना, पाउडर मसाले, ये चना के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना टेस्टी दिख रहा है ना, मुंह में पानी आ रहा है ना। तो अब इसके ऊपर से थोड़े से हल्के से मसाले हम डालेंगे। तो ये जो हमारा भुना हुआ मसाला ये हमने डाल दिया है, एक से दो चुटकी। थोड़ा सा डाल देंगे हम चाट मसाला, एक से दो चुटकी, और एक से दो चुटकी ही नमक डाला है हमने, जो काला नमक है, ठीक है। अब यहाँ पर बाकी सारी चटनियाँ और इमली का पानी हम डाल देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये इमली का पानी, कोकम का पानी, अब थोड़ी सी डालेंगे हम इसके ऊपर चॉप की हुई प्याज।
थोड़ा सा डाल देंगे हम टमाटर बारीक चॉप किया हुआ। इसके अंदर फ्राइड ऑनियन भी जाता है। तो फ्राइड ऑनियन अगर आपके पास नहीं है तो घी में फ्राई करें और थोड़ा सा घी भी डाल दें उसके ऊपर और ऑनियन भी। अब यहाँ पर हमने मिर्ची डाल दी है तो दो से तीन हरी मिर्ची डालेंगे ताकि चटपटा सा तीखा सा बनकर रेडी हो जाए। और ये फ्राइड ऑनियन हमारी बनी हुई थी तो ये भी हम इसके ऊपर डाल देंगे। थोड़ी सी धनिया डाल देते हैं उसके ऊपर से और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही मज़ेदार सा street style chana हमारा रेडी है। तो आप भी ज़रूर बनाकर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।